नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल पर आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज के वीडियो में हम बात करेंगे मानसून के मौसम में अपने सक्यूलेंट पौधों को कैसे बचाएं। यह एक ऐसी चीज है जिसका अभ्यास मैं सक्यूलेंट पौधों को रखने के लिए कई वर्षों से कर रहा हूं। मैं कहूंगा कि अन्य दो मौसमों की तुलना में मेरे लिए मानसून थोड़ा मुश्किल और व्यस्त मौसम है। इसलिए मैं जो करता हूं वह यह है कि मैं अपने सभी सक्यूलेंट को एक प्लास्टिक शीट के नीचे ढक देता हूं। लेकिन बस कोई भी प्लास्टिक शीट न डालें, यह पारदर्शी होना चाहिए, क्योंकि भले ही हम अपने सक्यूलेंट पौधों को बारिश से भीगने से बचाना चाहते हैं, लेकिन हम सक्यूलेंट पौधों के लिए हम प्रकाश से समझौता नहीं कर सकते, क्योंकि जितना ज़रूरी उन्हें बारिश से बचाना है उससे भी ज़्यादा ज़रूरी है रोशनी देना। इसलिए प्लास्टिक शीट को पारदर्शी होना चाहिए, अन्यथा प्रकाश की कमी के कारण वे स्ट्रेच होने लगेंगे। और जैसा कि हम सभी जानते हैं कि मानसून के मौसम के दौरान क्लाइमेट बहुत बादलदार होती है और बहुत कम धूप होती है, इसलिए हमें यह सुनिश्चित करना होगा कि हम जितना संभव हो उतना प्रकाश उपलब्ध कराएं। लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि हम सक्यूलेंट पौधों पर हमेशा प्लास्टिक छोड़ सकते हैं, क्योंकि सक्यूलेंट को ताज़ी हवा की ज़रूरत होती है। उन पर लगातार प्लास्टिक शीट रखने से समस्या पैदा हो सकती है। जैसा मैंने कहा कि यह मौसम मेरे लिए और मेरे सक्यूलेंट पौधों के लिए बहुत व्यस्त है। बारिश होने पर प्लास्टिक शीट डालना पड़ता है। जब बारिश रुक जाती है तो प्लास्टिक शीट उतारनी पड़ती है। हमें यह भी सुनिश्चित करना होता है कि प्लास्टिक शीट कसकर न बंधी हो, क्योंकि हमें प्लास्टिक शीट के अंदर थोड़ी कुछ वायु संचार होना चाहिए। इस सब के बाद याद रखें कि हमने जो मिट्टी का मिश्रण बनाया था वह मदद करेगा, क्योंकि हमने एक ढीली, झरझरी, अच्छी जल निकासी वाली मिट्टी का मिश्रण बनाया था जो तेजी से सूख जाता है। यदि आपके पास ऐसी मिट्टी है जो नमी बरकरार रखती है तो आपके सक्यूलेंट पौधों को दिक्कतें होने लगेंगी, क्योंकि इस मौसम में मिट्टी तेजी से सूखनी चाहिए, जो कि मानसून के मौसम के दौरान एक कार्य है। लेकिन सौभाग्य से मैं इसके बारे में कम से कम चिंतित हूं, क्योंकि मैं अपनी मिट्टी के मिश्रण के बारे में आश्वस्त हूं। गर्मियों के दौरान हमने जो किया था उसकी तुलना में पानी देने की आवृत्ति बहुत कम होगी। इस मौसम में मैं अपने सक्यूलेंट पौधों को हर दो सप्ताह या तीन सप्ताह में एक बार पानी देता हूं। यह सक्यूलेंट पौधों की विविधता पर भी निर्भर करता है। कृपया दूसरे क्या कहते हैं उससे बचें, उसका अनुसरण मत करो।
जिन लोगों ने कभी सक्यूलेंट पौधे नहीं उगाए हैं, वे आपको सक्यूलेंट पौधों को बारिश में बाहर रखने की सलाह देंगे। यदि आप अपने सक्यूलेंट पौधों को नष्ट करना चाहते हैं तो आप ऐसा कर सकते हैं। हाँ, बारिश का पानी सक्यूलेंट पौधों के लिए अच्छा है। जब मिट्टी पूरी तरह से सूख जाती है तो इसका उपयोग सक्यूलेंट पौधों को पानी देने के लिए किया जाता है। हाँ, यदि आप देखभाल और प्रयास करते हैं तो आप मानसून के मौसम में भी अपने सक्यूलेंट को स्वस्थ रख सकते हैं। तो दोस्तों, मुझे आशा है कि यह वीडियो मददगार था। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक बटन दबाएं और सब्सक्राइब करना न भूलें। तब तक मैं आपकी अनुमति चाहता हूं। अगले वीडियो में मिलते हैं। अपना ख्याल रखें और आपके समय के लिए धन्यवाद।